हलो फ्रेंड्स, वेल्कम डू माई चैनल, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर, मैं हर्प्री पटेल बात करूँगा आपसे सुड़ी में 79 जास इच्छक वरती की न्यूज के बारे में, तो क्या न्यूज है, क्या रणेद ही है सरकार की, वो क्या करेगी अब आगे 79 जास इच् राज सरकार उनातर जास इच्छक वरती में हाई कोट के अंतरिम फैसले के खिलाब डबल बेंच में अपील करेगी, इस बाबत परिच्छा नियावक प्रादिकारी ने प्रस्ताव भेज दिया है, राज सरकार गुरुवार को अपील दायर कर चकती है, बेस्दी सिच्छा राजमंतरी डाक्टर सतीश चंदर दिवेदी की अधिच्छता में हुई बैठक में फैसला लिया गया है, अंतरिम फैसला आते ही डाक्टर दिवेदी बेस्दी सिच्छा निदेश साले पहुँच गए और फैसले की कापी आने पर काउंसलिंग रुकवाने के निर्देश जारी किये गए, वहीं परिच्छा नियाव परादीकारी से तुरंत अपील करने के लिए प्रस्ताव मागा गया और साम तक प्रस्ताव निदेश साले भेज दिया गया है, बैठक में तैक किया गया है कि गुरुवार तक अपील दायर कर दी जाएगी और इसकी मजबूत प फैसला सुनाया जाना था, जिसमें आया है कि इस्टे हो गया है, तो इस्टे को हटवाने के लिए सरकार जो है डबल बेंच में जाने का प्लान कर रही है, और जाएगी भी, ठीक है, तो देखते हैं क्या होता है, और मेरा मानना है कि डबल बेंच में जाएगा, फिर सुप् परसिदी प्रात्मिक स्कूलों में 79,000 साहिक अधापक भरती के लिए काउंसलिंग के पहले दिन हाई कोड से लगी रोक ने 7 साल पुरानी घटना फिर दोहरा दी चार परविरी 2013 को एकाडमिक रिकार्ड के आधार पर 32,825 प्रिसिच्चु सिच्चक भरती के काउंसलिंग सुरुई होने के पहले दिन हाई कोड ने रोक लगा दी थी वही रोक 32,825 प्रिसिच्चु सिच्चक भरती का टरनिंग पॉइंट साबित हुई और बाद में सुप्रियम कोड के आधेश पर TET मेरिट पर नियुक्ति प्रक्रिया पूरी की गई उसके तहट वर्तमान में 46,655 सिच्चक प्रैमरी स्कूल में पढ़ा रहे हैं तो देखिए इस्टे लग गया था 72,825 भरती प्रासेस में वैसा ही 79,655 भरती में हुआ देखिए काफी फेर बदल हो रहा है इस भरती में काफी उठा पटक हो रहे हैं सरकार जो है मान नहीं रहे हैं किसी चीज़ को लेके तो ये गलत बात है बाकी बहुत सारे ऐसे विवादित प्रशने जिन पर अभ्यर्चों को अंक मिला था उन पर अंक नहीं दिये गए हैं तो देख लेते हैं विवादित प्रशनों को लिखाए विवादित प्रशनों के चलते कोट ने लगाई रोक तो आपको पता होना चाहिए कौन से विवादित प्रश्ण है हाई कोड ने उनातर या साय के दैवक भरती पर जो अंत्रिम रोग लगाई है वहाँ प्रश्ण पत्र में सामिल कुछ गलत सवालों के कारण है दायर की गई याचिका में उठाए गए सवाल कुछ इस प्रकार है देखी एक प्रश्ण से अच्छिक प्रसासन उप्यक्त विद्यार्थियों को उप्यक्त से च्चिकोदारा समचिस इच्छा अपदान करने योग बनाता है जिससे वे उप्लब्द सादनों का अपयोग करके अपनी प्रसेच्छन में सरवोत्तम को प्राप्त करने में समर्थ हो सकें यह परिभासा दी गई है उप्त प्रश्ण का सही उत्तर कुंजी में विकलब संक्या तीन विलफेर ग्राय बताया गया जबकि याच्यों का कहना है इस प्रस्ण का English Virgin अलग है और सही उत्तर ग्राहम बिल फोर का विकलब ही नहीं दिया गया है फिर आता है नाथ संपर्दाय के प्रबर्ता कौन है उक्त प्रश्ण का सही उत्तर संख्या एग मतसेंद्र नाथ बताया गया है जबकि याचियों ने विकल्प संख्या दो गोरख नाथ को सही उत्तर बताया है उसके बाद प्रशनाता है भारती समिधान सभा के पर्थम अध्यच कौन थे तो ये इस्थाई और आस्थाई वाला जो है बावाल है इस पर जो है विवाद है अगला है पढ़ने लिखने की अच्छमता क्या है इस प्रशन का सही उत्तर विकल्प संक्या दो डिस्लेक्सिया बताया गया है तो इस चीज को लेकर तो मैं पहले से ही थोड़ा सा कन्फिज था डिस्लेक्सिया तो ही नहीं सकता डिस्लेक्सिया तो पढ़ने और लिखने दोन प्रेयरक है इस प्रश्ण का सही विकल्प संक्या एक आत्म गौरव बताया गया है जब कि याचियों ने विकल्प संक्या दो प्रेयम को सही उत्तर बताया है देखिए पहले ही मैं बता दूं कि PNP की जो है हट की वज़े से यह सब हो रहा है जब जिन प्रस्णों पर जो है 10-12 प्रस्ण जिन पर आपत्या ली गई थी उनकर तो अंक बढाया यह नहीं और ऐसे प्रस्णों पर एंक बढाया जिन पर लोगों ने आपत्या ही नहीं के थी हिंदी रचना उपर अरे हिंदी के रचना यह तो नॉर्मली रूप से आज तक जो भी टीटी वह पूछी प्रशनों पर आपती हुई थी उन पर तो अंकधिया नहीं और ऐसे प्रशनों पर कामा नहीं करे दिया जिन पर देना नहीं चाहे था तो लोग तो जाएंगे ही भरती में इसी बज़े से जो है कल की काउंसलिंग में तीन जून को रोग लग गई बड़ा ही बावाल है और ल अगली निउस देख लेते हैं लिखा है चार प्रशनों के उत्तर बदले तो मेरिड में बड़ा उलट फेर होगा बेलगूल उलट फेर होगा उनात्तर यार सिच्छक भरती में प्रशनों का विवाद बड़ा उलट पर का कारण बन सकता है वैसे तो भेरती ने बारा सिच्छा में सपल होकर सिच्छक भरती की रेस में सामिल हो जाएंगे जबकि सैकड़ों भरती के अन्य सूची में बाहर हो जाने का खत्रा मड़नाने लगेगा देखिए बिल्कुल सही बात है क्योंकि होगा ऐसा कि अगर चारंग बढ़ जाते हैं तो जो सिच्छा मेंतर हम अगरäl हें लेकिन उनका गोडांक बहुत ज़्यादा है तो कह सकते हैं निचली मेरिट डालोμα घाट हो जाएगा और जिनका mr mesh्ट्राइब बढ़े की मिस्ट अब जिला आवंटन होने पर हजारो अभेरती बुद्वार से काउंसलिंग के लिए रातो रात आवंटे जिले की और निकल पड़े बिल्कुल सही बात है कोई उधार लेकर भागा तो कोई छोटो बच्चे को घर छोड़ कर निकल लिया अब परड़ाम बदलने के बाद जो भेरती बाहर होंगे उनके पर दुख का पहार चुटेगा बिल्कुल टूटेगा जानकारों का मानना है कि एक जून को सुनवाई के दवरान हाई कोट का रुख देखने के बाद जिला आवंटन रोक देते तो आज हजारों लोगों को पर फटाफट जो है जिला वंटन की सूची चारी कर दी अब क्या कहा जाए दांदली है इसी वज़े से लोग फटाफट हर चीज को करना चाह रहे हैं देखते हैं क्या होता है भाई मैं तो चाहूंगा जल्द जल्दी भरती हो और इधर प्रेंका गांधी जी ने ट्विट किय है उसको देख लेते हैं देखे लिखा है कांग्रेस की राष्टी महासची और यूपी प्रभारी प्रेंका गांधी ने उनातर रहा सिचक भरती मामले को लेकर प्रदेश सरकार पर हमला बोला उन्होंने बुद्वार को टूइट कर कहा कि एक बार फिर से प्रदेश के यु परवाही कि सबसे ज्यादा मार विवाओं पर पड़ रही है बिल्कुल सही बात है अगर टाइम पर सचेत जाएं और अच्छा पेपर बनवाएं तो कोई दिक्कत नहीं है पता ने किस हिसाब के लोग बैठे हुए हैं विभाग में कि वो एक पेपर सेट ने करवा पाते है तो मतलब इनको किस हिसाब सेट करना चाहिए लोगों को यहीं नहीं पता है सेलेबस क्या है सेलेबस से बाहर कैसे हो जाता है यहीं नहीं समझ में आता है फिर बाद में विवाद खड़ा होगा सालों साल भरतिया चलेंगी तो बड़ा दिमाग खराब हो जाता है देगे लखनों में भी रहा असमंजस मायस होकर लोटे भरती हाँ बिल्कुल सबसे पहले काउंसलिंग लखनों में बंद हो गई थी और उसके बाद जैसे साड़े दस बजे के बाद पता चला था कि इस्टे हो गया है भरती पे तो काउंसलिंग जो है बहुत से जुलों में चलती रही दो बज़े तक ढहे बज़े तक लेकिन जैसे ही दो ढहे बज़े के बाद जो है जब सचीव का आधेस आता है तो काउंसलिंग रोक दी गई औ के वापस कर दिए गए तो बड़ा दुक की बात होती है कि कह सकते हैं निवाला जो है मुह से सिच्छीन लिया तो अगली नुज देखते हैं नौकरी मिलेगी तो मिलेंगे 42,000 बिर्गुल सही बात है 58,000 में जो है 49,849 से स्टार्टिंग हुई थी लेकिन जो 49,000 उसमें 42,000 से अधिक वेतन शुरू होगा देख लेते हैं वेतन भाई थोड़ा सा खुसी भी ले लिजिए लिखाए विवादित प्रशनों में मनात्र या सायक अधाय उभरती के भरत्यों का इंतियार थोड़ा बढ़ा जरूर है लेकिन जब इन्हें नौकरी बहुत अच्छी मानी जा रही है नवल्यूक्त चको को बेसिक के रूप में 35,417 परसंट डिये और सुरी 17 परसंट डिये का 6,018 और ग्रामीड छेतर में तैना तैनाती पर हरे 1340 कुल रुपए जो है 42,1708 रुपए होगा और जो सहरी में होगा उसमें 7,800 रुपए और परेसान ना हुए धैर बनाई रखिए देखिए समय जरूर प्रतिकूल है लेकिन जो है जल्द ही अनकूल समय आएगा परेसान ना हुए और लड़कियां जो है हमारी जो बहने हैं वो ज्यादा परेसान हो जाती है उनके पैरेंट ज्यादा परेसान हो जाते है तो परेसान क्या होता है मिलते हैं आप से अगली वीडियो में थैंक्यू फ्रेंट थैन्य बाद